नमस्ति चात्रो कक्षा दस्वी की हिंदिता सिखा में आपका स्वागत है चात्रो पिछली तासिखा में हमने दो लगों कथाए इस पूरक पठाग के बारे में जानकरी देखी तिसरा जो पाठे श्रमसादना यह अभ्यसक्रम में नहीं है मतलब इस पर आपको परिश्या में प्रेश्ण नहीं पूछे जाएंगे लेकिन उसमे आधरिक जो प्याकरण है उसे आपको सौल करना है पूर्न करना है तो अगली जो कविता है हमारी इसका नाम है चापा दूसरी कई कि यह चोथी कविता है जिसका नाम है चापा इसके कभी है कभी ओम प्रकाश आधित्यय चापा का अर्थ है चादरो रेड आपको पता ही है रेड के बारे में आप अच्छे से जानते हो कि आयकरवी बाके जो अधिकारी होते हैं इंकम टैक्स ओफिसर जो होते हैं वो रेड मारते हैं चापा मारते हैं और कब मारी जाती है रेड आयकरवी बाके अधिकारी उनको दी वही सुचना के अधार पर अनाधी क्रोश से मतलब इनलीगल तरीके से जो लोग धन कमाते हैं उस धन का पता लगने पर उनके घर पर चापा मारते हैं इस कविता में भी कवी ने उनके घर पर जो चापा मारा गया है उसके बारे में कवी ने हम यह आपर जानकारी दी है। इधर भी गदे है उधर भी गदे है। अनाधी क्रूट से मतलब इनलेगल तरीके से जो लोग धनका माते हैं उनके घर पर आयकर और अधिकारी मतलब इंकम टैक्स ओफिसर जो है वो रेड मारते हैं चापा मारते हैं। उसके बार उन व्यक्तियों की जो अस्तिती होती है या फिर जो परिस्तिती होती है उसके बारे में भी इस कविता के मतलब से हम जानकारी देखेंगे। कविता में पढ़ती हूँ और उसका भावारत आपको बताती हूँ आप ध्यान से सुनिये देखें। मेरे घर चापा पड़ा चोटा नहीं बहुत बड़ा वे आये घर में गुसे और बोले सोना कहा है। मैंने कहा मेरी आखों में हैं कई रातों से नहीं सोया हूँ वे रोश में आकर भोले स्वर्न दो स्वर्न मैंने जोश में आकर कहा स्वर्न मैंने अपने कावे में बिखे रहे हैं उन्हें कैसी दूँ देखिए चात्रों आयकरुबाग वाले चोड़ी करने वाले और नाजा कि इस्तेमाल किये जाने वाले शब्दों से जोड़कर यहां पर हाथ से पैदा कर रहे देखीए कई से कभी के ते मेरे घर च्षापा पड़ा छोटा नहीं बहुत बढ़ी अब आप जानती हैं कभी लेकजु होते हैं पास कहा धन होता है उनका धन तो उनका साइते ही होता है उनकी लिखी गई कविताय रचना यहीं उनके लिए उनका धन होता है फिर भी कवी इसमें भी बहुत समाधानी रहते हैं कवी कहते कि मेरे घर पर चापा पड़ा रेड पड़ी इंकम टेक्स ऑफिसर की और वो भी उसने के लिए किसी की पर्मिशन की आवशकता ने पहले ही वह पर्मिशन लेते हैं वह आकर आपने रेड़ पिच्चर देखे होगी उसमें आपको अच्छे से अंदाज आ जाएगे वह आकर डिरेक्ली घर में घुष जाते हैं और यहां वाट टोलना शुरू कर देते तो ले अब लेक्त के मत्से इहाँ पर सोचुना मतलब माने मैंने का मेरे आखे में यह सोकश सोवं कभी उनके पास सोजा नहीं होँ लिक्ःत रातों से नहीं सोया ख promise यह अगा आग्या सोना तो वह मेरे आखों में हैं मैं कई रातों से सोया नहीं हूँ अब यह सुनकर अधिकारियों को गुस्सा आया कि हम यहाँ पर इनसे गोल्ड पूछ रहें सोना पूछ रहें यह किस तरीके के जवाब दे रहें तो वह रोश में रोश में मतलब गुस्से में आकर बोले रुपके हैं। कि अधिकारी सोना गोल्ड के बारे में पूच्र रहें लेखक नीद के बारे में उन्हें नेुद घहन थो लेखक लेतं से जवाब दिया कि सुवर मतलब सुन्दर अक्षर समय वेल्य कवितामे में रखे हैं को से घृत